नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों मैं आप सबके लिए दोबारा से क्यू एन ए वीडियो लेकर आ चुका हूं और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि भारत Gripen Fighter Jet को क्यों नहीं लेता है, जबकि स्वीडन पूरी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए भी रेडी है। क्या अमेरिका का F-21 aircraft RAFALE से बेहतर है, और साथ में भारत के जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है वे कब तक बनकर तैयार होंगे और भारत ने इसमें कितनी सफलता को हासिल किया है, और इसके बाद जो Jaguar aircraft है वे चीन के खिलाफ कितने ज़्यादा अच्छे हैं और भारत का खुद का इंजन कब तक बनकर तैयार होगा और कब तक ये हमारी सर्विस में आएगा ताकि हम इसे जो हमारे खुद के एयरक्राफ्ट है उसमें लगा सके। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप भी अपने जो क्वेश्चन है उसको कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा ताकि मैं अगले क्यू एन ए में उनको शामिल कर सकूं। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है सुजल जी की तरफ से, जो कहते हैं भारत Gripen Fighter Jet को क्यों नहीं ले रहा है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो भारत ग्राइपन जैसा खुद का तेजस एम के टू बना रहा है और अगर हम ग्राइपन को खरीदते हैं तो जो हमारा तेजस एम के टू है उसको पूरी फंडिंग नहीं हो पाएगी और साथ में इंडियन एयरफोर्स और जो हमारी गवर्नमेंट है उसका सारा ध्यान तेजस एम के टू के ऊपर से हट जाएगा, जिससे होगा ये जो हमारा तेजस एम के टू फाइटर जेट है ये इजरायली लावी प्रोजेक्ट बनकर रह जाएगा, यानी कि ये आगे नहीं बढ़ पाएगा। और इसके बाद जैसे ही नेगेटिव इंपोर्ट लिस्ट आई दूसरी, उसमें जो सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है उनको लेने से मना कर दिया गया है, यानी कि भारत का जो तेजस एम के टू है इस चीज़ से उसको काफ़ी अच्छा बूस्ट मिलेगा। और इसके बाद जो Gripen Fighter Jet है उसमें यूएस का इंजन लगता है, यूके, फ्रांस, कनाडा, जर्मनी और साउथ अफ्रीका के काफ़ी सारे कंपोनेंट्स का इसमें इस्तेमाल किया जाता है, जिससे आने वाले समय में भारत को सप्लाई चैन का जो इशू है वो देखने को मिल सकता है। और दोस्तों इसके बाद जो स्वीडन है वो पूरी टेक्नोलॉजी देने के लिए तो तैयार है, लेकिन मेनली हमें जो टेक्नोलॉजी चाहिए वो है इंजन की टेक्नोलॉजी। तो जो खुद स्वीडन है वो इसमें अमेरिका का इंजन इस्तेमाल करता है, तो वो भारत को तो क्या ही इंजन की टेक्नोलॉजी देंगे। और इसके बाद जो उनके पास दूसरी टेक्नोलॉजी है वो रही वेपन्स की। तो देखिए दोस्तों, भारत खुद का वेपन पैकेज भी तैयार कर रहा है और साथ में जो एवियोनिक्स रडार है वे भी भारत खुद से तैयार कर रहा है। तो ऐसे में बिना मतलब के अपने फंड्स को जो स्वीडन है उसके एयरक्राफ्ट में लगाना एकदम से बेवकूफ़ी होगी। और साथ में जब हम उसी कैटेगरी का एयरक्राफ्ट बना रहे हैं तो हमें दूसरा जो एयरक्राफ्ट है उसके ऊपर ध्यान नहीं देना चाहिए। तो इन सब कारणों की वजह से भारत जो है स्वीडन का ग्राइपन है उसको नहीं लेता है, जिसमें मेनली उसी कैटेगरी का हम तेजस एम के टू बना रहे हैं और साथ में उनके पास इंजन टेक्नोलॉजी भी नहीं है। और इसके बाद इसमें कई देशों के जो कंपोनेंट्स हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है और ग्राइपन सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है, जबकि जो डबल इंजन एयरक्राफ्ट हैं वे काफ़ी ज़्यादा रिलायबल यहाँ पर माने जाते हैं। तो दोस्तों इन सब कारणों की वजह से भारत ग्राइपन को नहीं लेता है।
तो दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है राम राजा जी की तरफ से, जो कहते हैं अमेरिका जिस F-16 को F-21 कहकर इंडियन एयरफोर्स को ऑफर कर रहा है, क्या वो राफेल से बेहतर एयरक्राफ्ट है? तो देखिए दोस्तों, अमेरिका का जो F-21 aircraft है उसमें हमें A P G eighty three A E S R radar को ऑफर किया गया है, जिसकी रेंज 370 किलोमीटर तक है, जो कि F-16 से भी दोगुनी है और साथ में राफेल की R B E two radar से भी काफ़ी ज़्यादा है। तो दोस्तों इसी के साथ इस एयरक्राफ्ट का जो एयरफ्रेम है उसकी लाइफ लगभग 12,000 घंटे तक है, यानी कि ये काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक जो है सर्विस में रह सकता है, जो कि MMRCA deal में जितने भी दूसरे एयरक्राफ्ट है उनसे लगभग 3000 से 4000 घंटे ज़्यादा है। और साथ में F-16 से ज़्यादा ये 40% वेपन को कैरी करने में सक्षम होगा और अपग्रेड के लिए बोर्सल में भी इसमें स्पेस दिया गया है। और इसी के साथ इसमें मल्टी फंक्शनल डिस्प्ले को दिया गया है, वाइड एरिया डिस्प्ले को दिया गया है, जिससे जो सिचुएशन अवेयरनेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और 100 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट को अगर हम खरीदते हैं तो जो F-21 aircraft है वो किसी दूसरे देश को नहीं बेचा जाएगा। लेकिन रही बात यहाँ से राफेल से बेहतर होने की, तो देखिए दोस्तों हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो F-21 aircraft है ये F-16 का ही एक अपग्रेडेड मॉडल है। तो इससे एक फ़ायदा ये होगा कि जो F-16 की सारी टेक्नोलॉजी है वो भारत के पास आ जाएगी, जिससे हम पाकिस्तान के जो F-16 है उनसे बड़ी आसानी से काउंटर कर सकेंगे। लेकिन इससे पाकिस्तान को भी एक फ़ायदा यही रहेगा कि जो F-21 की ज़्यादातर टेक्नोलॉजी है उसे F-16 को बेस करके ही बनाया जाएगा, तो पाकिस्तान बड़ी आसानी से जानता है कि इन एयरक्राफ्ट को कैसे हैंडल करना है। और इसी के साथ जो राफेल है वो ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट है, यानी कि उसमें दो इंजन्स का इस्तेमाल किया गया है। तो जो सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट होते हैं तो उनसे काफ़ी ज़्यादा जो है रिलायबल माने जाते हैं ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट। और इसी के साथ जो वर्ल्ड की MBDA group की मीटियोर जैसी इसमें मिसाइल लगती है, जो कि 60 किलोमीटर तक का नो एस्केप जोन देती है। और F-21 में ऐसी कोई भी मिसाइल नहीं है जो कि 60 किलोमीटर तक का नो एस्केप जोन दे। और साथ में स्पेक्ट्रा जैसा काउंटर मेजर सिस्टम भी इसमें लगाया गया है। राफेल का ओवरऑल जो वेपन पैकेज है वो F-21 से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। तो यहाँ पर जो दोनों एयरक्राफ्ट है वे काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और साथ में कांटे की टक्कर रखते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ लेकिन अगर आप भारत के हिसाब से देखते हैं तो हमारे लिए जो राफेल फाइटर जेट है वही काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और हमारी जितनी भी रिक्वायरमेंट है उनको वो फुलफिल करता है, क्योंकि ना तो फ्रांस ज़्यादातर टर्म्स एंड कंडीशंस लगाता है और साथ में लॉकहीड मार्टिन को जैसे ही जो असेंबली लाइन है उसे इंडिया में शिफ्ट करने को लेकर सवाल पूछे गए तो वे लास्ट में आकर नानुकर करने लगे। और साथ में अमेरिका F-21 को इतना ज़्यादा पुश इसलिए कर रहा है क्योंकि जो F-16 है उनकी जो असेंबली लाइन है वो लगभग 2 से 3 साल में पूरी तरह से बंद हो जाएगी। तो उसे चलाने के लिए भी अमेरिका पूरा जोर यहाँ पर लगा रहा है कि कैसे ही भारत F-21 को खरीद ले। लेकिन जो अमेरिका का F-21 है वो भी इस लिस्ट से बाहर हो चुका है, क्योंकि जैसे ही इंडिया ने एक नई नेगेटिव इंपोर्ट लिस्ट को जारी किया तो उसमें जो सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है उनको बाहर का रास्ता यहाँ पर दिखाया दिया गया था, जिसमें ग्राइपन और F-21 सबसे पहले नंबर पर थे।
तो दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है अनिल जी की तरफ से, जो कहते हैं इंडियन लेजर टेक्नोलॉजी के बारे में कोई न्यू अपडेट दीजिए। तो देखिए दोस्तों, डीआरडीओ का 2030 तक का प्लान ये है कि वे पहले फेज में 6 से 8 किलोमीटर तक का जो है डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम बनाएंगे। और फेज टू में यहाँ पर 20 किलोमीटर तक के जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको बनाया जाएगा। भारतीय सेना को लगभग 15 ऐसे सिस्टम चाहिए और मिसाइल को मारने के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो लगभग 500 किलोवाट की यहाँ पर बताई गई है। और दोस्तों इसी के साथ 2018 में डीआरडीओ ने अरुण जेटली जी की मौजूदगी में एक ऐसा टेस्ट किया था जिसमें 250 मीटर से जो हमारा डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उसने लगभग 30 सेकंड में बड़ी आसानी से एक धातु में छेद कर दिया था। और दोस्तों अभी जो डीआरडीओ है वो 100 किलोवाट के जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको बना रही है और साथ में डीआरडीओ दो एंटी ड्रोन जो डेव्स है उनको भी बना चुकी है, जिसमें एक तो है ट्रेलर माउंटेड जो कि लगभग 10 किलोवाट का है और साथ में 2 किलोमीटर तक की वो रेंज देता है। इसी के साथ डीआरडीओ ने एक और यहाँ पर डेव सिस्टम बनाया है जो कि कॉम्पैक्ट ट्राइपॉड माउंटेड है और साथ में 2 किलोवाट का वो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है, वो लगभग 1 किलोमीटर की रेंज देता है। और साथ में दोस्तों अगर अभी के लिए देखा जाए तो यूएस, रशिया, चाइना से हम काफ़ी ज़्यादा पीछे हैं और यहाँ पर अगर आप अमेरिका को देखते हैं तो वो इस रेस में सबसे आगे हैं, क्योंकि 2024 तक अमेरिका 300 से 500 किलोवाट तक का जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उसे तैनात भी कर सकता है, जो कि जो आज की तारीख की क्रूज मिसाइलें हैं उनको भी मार गिराने में सक्षम होगा। और इसके अलावा जो डीआरडीओ है वो 25 किलोवाट का जो 5 किलोमीटर रेंज वाला एक डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम भी बना चुकी है, जो कि बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी निशाना बना सकता है। इसके बाद दावा किया जाता है कि जो आदित्य प्रोजेक्ट है वो लगभग 100 किलोवाट की एनर्जी को हासिल करने में सक्षम रहा है। और इसी के साथ भारत दुर्गा टू वेपन को भी बना रहा है, जिसका लैंड वेरिएंट, एयर वेरिएंट और साथ में जो नेवल वेरिएंट है वो भी तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों भारत का जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है, ऐसा नहीं है कि भारत किसी एक ही सिस्टम के ऊपर काम कर रहा है। भारत की अलग अलग कंपनियां और डीआरडीओ यहाँ पर शॉर्ट रेंज के और वेरी शॉर्ट रेंज के, मीडियम रेंज के और जो लॉन्ग रेंज है उसमें अलग अलग डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को बना रहे हैं। तो इतने सारे सिस्टम्स को एक वीडियो में कवर करना आसान नहीं है। अगर आप कहेंगे तो मैं एक और वीडियो इसके ऊपर बना दूंगा। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है केशव जी की तरफ से, जो कहते हैं जैगवार एयरक्राफ्ट का चाइना वॉर में क्या रोल होगा और इसकी कैपेबिलिटी और साथ में जो फ्लॉज है उसके बारे में बताइए। तो देखिए दोस्तों, जो चीन है, जो चीन के साथ हमारा बॉर्डर लगता है वो लगभग पहाड़ी इलाका है। तो जैगवार की अपनी एक सबसे अच्छी कैपेबिलिटी है वो है लो फ्लाइंग कैपेबिलिटी। तो इसी के लिए ये ज़्यादातर दुनिया में जाना जाता है और साथ में जो ये काफ़ी ज़्यादा स्लो फ्लाई कर सकता है, जिससे जो ग्राउंड अटैक है उसमें ये काफ़ी ज़्यादा लीथल बन जाता है। क्योंकि अगर आप देखते हैं जो ज़्यादातर एयरक्राफ्ट हैं वे काफ़ी ज़्यादा स्पीड से उड़ते हैं, लेकिन जैगवार काफ़ी स्लो फ्लाई करता है, जिससे जो ग्राउंड अटैक में एक्यूरेसी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है।
और दोस्तों इसी के साथ ये जो एयरक्राफ्ट है ये स्पेशली ग्राउंड अटैक के लिए डिज़ाइन किया गया है। तो और इसके बाद जो पहाड़ है उसके बीच से ये काफ़ी अच्छे से फ्लाई कर सकता है, जिससे ये रडार की पकड़ से भी बचता है। और इसके बाद जो रडार है उन्हें पहाड़ी इलाकों में एक तो इंस्टॉल करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है और इसी के साथ वे प्रॉपरली उनकी जो पूरी पोटेंशियल होती है उस हिसाब से जो परफॉर्मेंस है वो नहीं दे पाते हैं। तो इसी के साथ जो रडार है वे ज़्यादा ऊंचाई की तरफ से आ रही वेव्स को डिटेक्ट करते हैं, लेकिन लो एल्टीट्यूड से जो वेव्स आती है वे खुद से एलिमिनेट कर देते हैं। तो ऐसे में जो जैगवार एयरक्राफ्ट है वो लो फ्लाई से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है रडार से बच जाता है। और डेरिन थ्री अपग्रेड भी यहाँ पर दिया गया है, जो कि वर्ल्ड लेवल के एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया गया है। मिशन एंड कॉम्पैक्ट जो रिसर्च सिस्टम है उनको यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। ए ई एस रडार का इस्तेमाल किया गया है, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर और साथ में ऑटो पायलट को भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है। तो दोस्तों इसी के साथ जो जैगवार एयरक्राफ्ट है इसकी जो कुछ खामियां हैं उसके बारे में भी अब हम जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, तो अगर इस एयरक्राफ्ट में कुछ सबसे बड़ी कमी है तो वे इसके इंजन्स में है। तो देखिए दोस्तों, डेरिन थ्री अपग्रेड में जो इसके इंजन है उनको भी चेंज करना था और इसमें जो हैनवेल है उसके F one two five N engines को लगाना था, जो लगभग चवालीस किलो न्यूटन थ्रस्ट को जनरेट करते हैं, जो कि मौजूदा जो 32.5 किलो न्यूटन थ्रस्ट से काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन 120 इंजन के लिए लगभग 2 से 3 बिलियन यूएस डॉलर यहाँ पर मांगे गए थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा थे। तो हायर एल्टीट्यूड में जो ऑक्सीजन है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती है, तो ऐसे में इसके जो इंजन हैं वे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम जो है दिखाते हैं। और साथ में जो man portable air defence system होते हैं वे भी इस एयरक्राफ्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा खतरा है। और इसके बाद इस एयरक्राफ्ट में कोई भी कमी नहीं है, भारत इसे लगभग 2030 तक इस्तेमाल करने वाला है और इन्हें अगर रिप्लेस किया जाएगा तो वो हमारे जो तेजस एम के टू एयरक्राफ्ट है उनसे किया जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है जोजो वाइंस जी की तरफ से, जो कहते हैं what about our fighter jet engines. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लगभग तीन महीने पहले से जो विजिबिलिटी स्टडीज़ हैं वे चल रही हैं और साथ में रोल्स रॉयस के साथ मिलकर हम खुद का इंजन बनाएंगे और साथ में इसे भारत में ही बनाया जाएगा। ये सबसे अच्छी बात है कि इसे यूके में ना बना करके भारत में ही बनाया जाएगा। और इसके जो टेस्ट हैं वे डीआरडीओ की नई जो टेस्टिंग फैसिलिटी है उसमें किया जाएगा। और ये लगभग 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट का इंजन होगा, जो कि हमारे एमका और टेड बी एफ एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जाएगा। और साथ में बाद में अगर तेजस एम के टू के इंजन्स को रिप्लेस करना पड़ता है तो इससे हम बड़ी आसानी से उसे भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद 110 किलो न्यूटन इंजन के होने के बावजूद लगभग 20% और ज़्यादा इस थ्रस्ट को हम इंक्रीज कर सकते हैं, यानी कि लगभग 130 किलो न्यूटन थ्रस्ट तक हम इस इंजन को पहुंचा सकते हैं। फ्यूल एफिशिएंसी को भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखा जाएगा, जिससे एयरक्राफ्ट की जो रेंज है उसके ऊपर ज़्यादा बुरा इफेक्ट ना पड़े और साथ में जो रेंज है वो इंक्रीज भी की जा सके। तो यानी कि यहाँ पर ये जो इंजन है इसे एकदम ज़ीरो से स्टार्ट किया जाएगा, इसे किसी भी जो रोल्स रॉयस है उनके इंजन के ऊपर बेस करके नहीं बनाया जाएगा। जैसे कि पहले कहा जा रहा था कि जो ई जे टू हंड्रेड इंजन है उसके ऊपर बेस करके हम जो खुद का इंजन है उसे बनाएंगे, लेकिन इसे ज़ीरो से स्टार्ट किया जाएगा और साथ में फुल्ली फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के लिए इसे डिज़ाइन किया जाएगा और साथ में जो स्टेल्थ है उसको भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। और लगभग सात साल में ये बनकर तैयार होगा और भारत इसमें चार बिलियन यूएस डॉलर लगाएगा। और साथ में इस फंडिंग से जो रोल्स रॉयस है उसके जो दूसरे प्रोजेक्ट है उसको भी काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि जो रोल्स रॉयस की अगर आप अभी के दिनों में कुछ फाइनेंशियली कंडीशन देखते हैं तो वो इतनी अच्छी नहीं चल रही है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको ऐसी ही डिफेंस से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस है वे मिलती रहे। और अगर आप भी कुछ क्वेश्चंस को रखते हैं तो उसे भी आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा ताकि मैं अगले क्वेश्चन में उनको कवर कर सकूं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।